नंदनी रोड में हुवे जानलेवा गड़ों को भरने का कारे किसी सरकारी उपक्रम ने नहीं बलकि भाजपा की युवा निता सन्नी यादाओं ने शुरू किया है वे अपनी टीम के साथ सरक में हुए गड़ों को मलबा डालकर उसे समतल कर रहे हैं जिसमें उन्हें शेत्र के लोगों का सहयोग भी भरपूर मिल रहा है नंदनी रोड मुख हिमार्ग में गड़ों के कारण सरक की हुई दूरज़सा से सभी वाकिफ हैं इस सड़क से आवाजा ही करना वहां चालकों विशेश कर दूपहिया चालकों के लिए खतानाक सावित हो रहा है इसे देखते हुए सड़क के समतली करण का बीड़ा युवा भाजबा नेता सन्नी यादव ने उठाया है वे अपने टीन के साथ नंदिनी रोड में हुए गड़ों में मलवा डाल कर उसे समतल करने के प्रयास में लगे हुए हैं इस कारे में उन्हें लोगों का भी सयोग मिल रहा है इसकी जानकारी युवा नेता सन्नी यादव ने दिया मैं सन्नी यादव आज हमने एक छोटी सी पहल की है जिसमें की आने वाली जन्ता जो गंदिनी रोड में छोटे मोटे हाथ से उस गड़े से हो रहे हैं तो हमने एक पहल की है कि यह कम से कम आज हम लोग ने 10 से 15 गड़े पाटे हैं तो मैं यह कहना चाहूंगा कि मुझे बात अस्चर हुई कि मैं वहां गड़े पाट रहा था तो वहां के कुछ लोग जो आटो ड्राइवर और वहां की जन्ता मेरे साथ रुक कर मेरा हाथ बटाई और यह पहल हम करते रहेंगे और आगे गड़े पाटते रहेंगे और सरकार से मैं निवेदन करना चाहूँगा कि सरकार इस पर थोड़ा सा रोट पर ध्यान दे छोटे-मोटे हाथ से हो रहे हैं किसी की जान चली जारी ही किसी हो पुछ हो जा रहा है हम इस मोहीम को लगातार चलाएंगे और निगम में आयुक्त को भी हम ग्यापन देंगे कि इस गड़ों को पाठाजा और छोटी-मोटी समस्याओं को दूर किया गया गौर तलब है कि मेंदनी रोड में हुए गड़ों को भरने और सड़क संधारां को लेकर कुछ दिनों पूर्वत एक समाजिक संगठन द्वारा सड़क में बेश्रम के पोधे लगाए गया थे उसके बाद भी सड़क संधारां को लेकर किसी तरह की कोई पहज शुरू नहीं की जा सकी अब सन्नी यादाओ के नेट्री तुमें गड़ों को भरने का कारे शुरू किया गया है ब्रेंड एसियन न्यूस के लिए संजय दूए